म्याना थाना पुलिस को बड़ी सपलता हाथ लगी है गुना जिला पुलिस अदिक्षक राकेश कुमार सगर के निदेसन में अतिरिक्तु पुलिस अदिक्षक बिनोत कुमार सिंग के मर्गदसन में एहजी ओपी गुना युबराज सिंग चोहान के निदत में प्याना थाना प्रभारी निदिक्छक विपेंद्र सिंग चोहान के द्वारा यहाँ बड़ी कारवाही की गई है मुखविर की सूचना पर म्याना थाना पुलिस के द्वारा टम सपा खेडा में मिधुन जाटम नमक ब्यक्ति के यहां से फल सबजियों के पोधे के बीज से गांजे के पोधे बरामत किये गए हैं आरोपी के द्वारा गांजे की खेटी की जा रही थी आरोपी के पास से गांजे के 19 हरे पोधे बरामत किये गए हैं इनका कुल बजन 28 किलोग्राम बताया जा रहा है बताया जाता है कि सातिर मिध्धुन जाटप के द्वारा अपने खेत में जहां साग सब्जियों की खेती की जा रही थी वहीं वहुत ही सफाई से गांजे के पोधे भी रोपे जा रहे थे अंतराइश्टी बजार में इस गांजे के पोधो की कीमत हाजारो रूपे में बताई गई है पुलिस ने आरोपी मिधुन पुत्र भानू जाटब को गरप्तार किया है इस जबरदस्त कारवाही में मियाना थाना पुलिस के थाना प्रभारी निरिक्षक बिपेंदर सिंग्चोहान सहयक उपनिरक्षक सुमित सेंगर सहयक उपनिरक्षक बिजेरिस देबरिया सहयक उपनिरक्षक बिजे चतुरवेदी पुलिस के द्वारा आरोपी मिधुन से पूस्ताच की जा रही है आदस नुच के लिए म्याना से पत्रकार सतेंद्र तिवारी की खास रिपोर्ट रही है उक्त सूचना के तस्दीक हेतू थाने से टीम को रवाना किया गया था थाना टीम द्वारा वहां पर द्विश दी गई द्विश के द्वरान आरोपी को गृफतार किया जाकर उसके कब जैसे गांजे के 19 पौधे जिनका वजन 28 किलो था लगभग 28 किलो 600 ग्राम है से सही ओप रहा है आदेश मल्टी स्पसिलिस्ट होस्पेटल आकस्मिक चिकिस्सा सुविधा 24 इंटू समन उपलब्द सुविधाये प्राइवेट वार्ड जेनरल वार्ड सेमी प्राइवेट वार्ड आईसीउ ऑपरेशन थीएटर एक्सरे एसेजी पैथलोजी लाब मैड सब्सक्राइब करें और आप हमें आने सोसल मेडिया हैंडल पर भी फालू कर सकते हैं झाल झाल झाल